मध्य रेल्वेत लवकरच टुरिस्ट कोच सेवेमध्ये आणणार आहे. या डब्यामध्ये डब्याचं छत काचेचं असणार आहे. भारतीय रेल्वे कारखान्यातर्फे हे व्हिस्टा डोम कोच विकसित करण्यात आले आहेत. पर्यटनासाठी विशेषतः निसर्ग दर्शनासाठी हे कोच विशेष आहेत. तर याचा आढावा घेतला आमचे प्रतिनिधी राजीव रंजन यांनी.
अगर मैं कहूं कि मैं किसी ट्रेन के अंदर कोच में हूं तो शायद आपको विश्वास नहीं होगा, लेकिन ऐसा है। मुंबई से चलने वाली कोच होगी जो कि आने वाले कुछ दिनों में किसी न किसी विशेष ट्रेन में इसे लगाया जाएगा। आपको कंफर्ट के लेवल के हिसाब से देखा जाए तो सीट पूरी तरह से पीछे जाती है और उसी हिसाब से फिर आगे आती है। लेकिन इसकी खासियत एक और भी है। इसकी खासियत ऐसी है कि अगर हमें खिड़की से बाहर देखना है तो सीट पूरी तरह से ऐसे घूमेगी और यहाँ उसी अंदाज से सामने का सारा नज़ारा यहाँ बैठ के देखेंगे। ये कोच भारतीय कोच निर्माण की तरफ से बनाया गया है। इंडियन रेलवे जो कोच बनाती है वही बनाए गए हैं। लेकिन इसमें एक और खासियत है कि इसके ऊपर यानी छत से भी आपको नज़ारे दिख सकते हैं। ये ट्रांसपेरेंट है। ये पोर्शन अगर कहा जाए तो एक पेंट्री, गार्ड रूम और ख़ास करके किसी भी टूरिस्ट कंपनी के लिए यानी टूरिस्ट के लिए गाइड का रूम भी हो सकता है। यहाँ से इस माइक के ज़रिए जितने लोग हैं उन्हें संबोधित किया जा सकता है कि आखिर आगे आने वाला कैसा नज़ारा है। टूरिस्ट के तरी-, तौर तरीके पर देखा जाए तो आगे दिखने वाला कौन सा स्थान है, यहाँ से क्या दिखेगा। इसके अलावा यहीं से जितने सारे मॉनिटर्स हैं उसमें या तो कोई फिल्म चलानी हो यहाँ से यूएसबी पोर्ट के जरिए चलाया जा सकता है, उन्हें अनाउंसमेंट किया जा सकता है। अब सबसे बड़ी बात है कि आखिर इस ट्रेन में सफ़र करने वाले लोग कौन होंगे, किस तरीके से होंगे, ये अभी तय होना बाकी है, क्योंकि जिस तरीके से Central Railway का मानना है कि वो या तो कोंकण सेक्शन में या आ, आ, पूना सेक्शन में इस ट्रेन को चलाए, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा उम्मीद यही की जा रही है कि दिन का सफ़र हो जिससे लोग पूरे इलाके का आनंद भी उठा सकें और पूरी तरह से घूम भी सकें। कैमरामैन रवि के साथ राजीव रंजन सिंह, जी मीडिया, मुंबई।
Zee 24 तास रहा एक पाऊल पुढे.